अमरकांत। अमरकांत का जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के नगरा गांव में सन 1925 में हुआ था। अमरकांत का जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के नगरा गांव में सन 1925 में हुआ था। उनका मूल नाम मतलब उनका असली नाम श्री राम वर्मा है। उनकी प्रारंभिक शिक्षा, उनकी शुरुआती शिक्षा बलिया में ही हुई थी। बलिया उत्तर प्रदेश में एक जिले का नाम है। इसके बाद उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बीए की डिग्री प्राप्त की। साहित्य सर्जन में उनकी बचपन से ही रुचि थी। उनका इंटरेस्ट साहित्य की तरफ था। किशोरावस्था तक आते आते उन्होंने कहानी लेखन प्रारंभ कर दिया। जब वे जवानी में आए, किशोरावस्था में आए, तो उन्होंने कहानी लिखना प्रारंभ कर दिया। अमरकांत ने अपने साहित्यिक जीवन की शुरुआत पत्रकारिता से की। सबसे पहले उन्होंने आगरा से प्रकाशित होने वाले दैनिक पत्र सैनिक के संपादकीय विभाग में कार्य करना आरंभ किया और यहीं वे प्रगतिशील लेखक संघ से भी जुड़े। तो आपको याद रखना है कि अमरकांत ने सबसे पहले सैनिक के संपादकीय विभाग में काम करना शुरू किया था और यहीं पर रहते हुए वे प्रगतिशील लेखक संघ से भी जुड़ गए। इसके अतिरिक्त, इसके अलावा उन्होंने दैनिक अमृत पत्रिका और दैनिक भारत के संपादकीय विभागों में भी काम किया। कुछ समय तक वे कहानी पत्रिका के संपादन से भी जुड़े रहे। अमरकांत नई कहानी आंदोलन के एक प्रमुख कहानीकार हैं। आपको याद रखना है कि अमरकांत नई कहानी आंदोलन के एक प्रमुख कहानीकार है। उन्होंने अपनी कहानियों में शहरी और ग्रामीण जीवन का यथार्थ चित्रण किया है। यथार्थ चित्रण मतलब वास्तविक चित्रण किया है शहरी और ग्रामीण जीवन का। वे मुख्यतः मध्य वर्ग के जीवन की वास्तविकता और विसंगतियों को व्यक्त करने वाले कहानीकार थे। आपको यह भी याद रखना है, आपको यह बात भी समझनी है कि अमरकांत वास्तव में जीवन की विसंगतियों को व्यक्त करने वाले, विसंगतियों को बताने वाले कहानीकार थे। वर्तमान समाज में व्याप्त अमानवीयता, हृदयहीनता, पाखंड, आडंबर आदि को भी उन्होंने अपनी कहानियों का विषय बनाया है।
उन्होंने अपनी कहानियों में अमानवीयता के बारे में, हृदयहीनता के बारे में, पाखंड के बारे में, आडंबर के बारे में, इन सभी के बारे में कहानियाँ लिखी है। आज के सामाजिक जीवन और उसके अनुभवों को अमरकांत ने यथार्थवादी ढंग से अभिव्यक्त किया है। यथार्थवादी ढंग से अभिव्यक्त किया है मतलब वास्तविक रूप से अभिव्यक्ति प्रदान की है। उन्होंने वैसी ही कहानियां लिखी जैसा उन्होंने अपने समय में, अपने आसपास, अपने चारों तरफ, अपने समाज में देखा। उनकी शैली की सहजता और भाषा की सजीवता पाठकों को आकर्षित करती है। यहाँ पर बताया गया है कि अमरकांत की शैली, लिखने की शैली में बहुत अधिक सहजता और भाषा की सजीवता के कारण वह पाठकों को, पढ़ने वालों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। आंचलिक मुहावरों और शब्दों के प्रयोग से उनकी कहानियों में जीवंतता आ जाती है। अमरकांत की कहानियों के शिल्प में, अमरकांत की कहानियों के शिल्प में पाठकों को चम चमत्कृत करने का प्रयास नहीं किया गया है। आपको यहाँ भी ध्यान देना है कि अमरकांत अपनी किसी भी कहानी में चमत्कार व्यक्त नहीं करते थे। वे वास्तविकता को व्यक्त करते थे, वास्तविकता को बताते थे और किसी भी प्रकार की कल्पना को, किसी भी प्रकार की बनावटी कहानी को नहीं लिखते थे। वे जीवन की कथा उसी ढंग से कहते हैं जिस ढंग से जीवन चलता है। वास्तव में अमरकांत एक सच्चे यथार्थवादी कहानीकार थे। अमरकांत की मुख्य रचनाएं हैं जिंदगी और जोंक, देश के लोग, मौत का नगर, मित्र मिलन, कुहासा कहानी संग्रह, सूखा पत्ता, ग्राम सेविका, काले उजले दिन, सुखजीवी, बीच की दीवार, इन्हीं हथियारों से उपन्यास। इन्हीं हथियारों से उपन्यास पर उन्हें 2007 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अमरकांत को अमरकांत को उनके उपन्यास इन्हीं हथियारों से पर सन 2007 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। सन 2009 में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार श्री लाल शुल्क के साथ संयुक्त रूप से दिया गया। अमरकांत ने बाल साहित्य भी लिखा है, उन्होंने बच्चों के बारे में भी लिखा है। इस पुस्तक के लिए उनकी कहानी दोपहर का भोजन ली गई है। इस पुस्तक में कक्षा 11 में हिंदी बुक में एक कहानी ली गई है, जिस कहानी का नाम है दोपहर का भोजन। यह कहानी अमरकांत के द्वारा ही लिखी गई है। दोपहर का भोजन गरीबी से जूझ रहे एक निम्न मध्यवर्गीय परिवार की कहानी है। इस कहानी में समाज में व्याप्त गरीबी को चिन्हित किया गया है, बताया गया है कि समाज में किस हद तक, किस प्रकार से गरीबी छाई हुई है। मुंशी जी के पूरे परिवार का संघर्ष भावी उम्मीदों पर टिका हुआ है। सिद्धेश्वरी गरीबी के एहसास को मुखर नहीं होने देती और उसकी आंच से अपने परिवार को बचाए रखती है। सिद्धेश्वरी कभी भी अपने परिवार को ये एहसास नहीं होने देती कि वे गरीब हैं। वह हमेशा कोशिश करती है और हमेशा सफल होती है अपने परिवार को गरीबी से बचाने में। शिल्प की सादगी और सहज संकेतों के माध्यम से कथा को प्रस्तुत करने की कला का उत्कृष्ट रूप इस कहानी में देखने को मिलता है। अमरकांत का जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में नगरा गांव में सन 1925 में हुआ था और सन 2014 में अमरकांत इस दुनिया को छोड़कर चले गए। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। Thank you.